स्वागत है आपका इस प्लेलिस्ट में। हम चैप्टर नंबर वन के सारे एक्स्ट्रा क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं। एनसीईआरटी क्वेश्चंस के लिए और सैम्पल पेपर्स के लिए अलग प्लेलिस्ट है। तो पिछली वीडियो में हमने जहां तक कवर कर लिया था, अब उसके आगे कंटिन्यू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 पे आते हैं। ये वाला क्वेश्चन भी एनसीईआरटी एग्जाम्पलर प्रॉब्लम है। One upon under root of nine minus under root of eight is equal to, फिर आगे हमें क्वेश्चन के अंदर चार ऑप्शंस दे रखे हैं। देखो, हमें क्वेश्चन के अंदर एक एक्सप्रेशन दे रखा है और हमने बताना है कि इस एक्सप्रेशन की वैल्यू इन चारों में से किसके इक्वल है। तो पहले तो जो एक्सप्रेशन हमें क्वेश्चन में गिवन था उसको हमने एज it is लिखा। अब आप ध्यान से ऑब्जर्व करो कि यहाँ पे डिनोमिनेटर में ना स्क्वायर रूट का साइन आ रहा है और डिनोमिनेटर में स्क्वायर रूट का साइन नहीं होना चाहिए। तो स्क्वायर रूट को हटाने के लिए हमें रैशनलाइज करना पड़ेगा। और जो भी ऐसे क्वेश्चंस होते हैं ना जहां पर डिनोमिनेटर में दो टर्म्स होती हैं, तो रैशनलाइज करने के लिए ये जो बीच में साइन होता है ना, हम उस साइन को चेंज कर देते हैं। जैसे यहाँ पे माइनस का साइन है ना, तो माइनस के साइन को चेंज करके प्लस का साइन बना देंगे, बाकी दोनों नंबर्स को एज it is लिखेंगे। फिर ये वाली जो टर्म है, इस टर्म से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पे डिनोमिनेटर में स्क्वायर रूट का साइन था ना, हमें डिनोमिनेटर में से स्क्वायर रूट के साइन को हटाना है, उसके लिए हमें रैशनलाइज करना पड़ेगा। और रैशनलाइज करने की प्रोसेस यही होती है कि डिनोमिनेटर का साइन चेंज करके उससे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर दो। तभी हमने लिखा है multiplying numerator and denominator by under root of nine plus under root of eight. अब अगले स्टेप में मल्टीप्लाई करते हैं। तो जो एक्सप्रेशन हमें दे रखा था, पहले तो हमने उस एक्सप्रेशन को एज it is लिखा। अब न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी under root of nine plus under root of eight से मल्टीप्लाई कर दिया। देखो यहाँ पे न्यूमरेटर में वन है, वन से मल्टीप्लाई करने पे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो ये एज it is रहेगा under root of nine plus under root of eight. Numerator numerator से मल्टीप्लाई होता है और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई होता है। अब डिनोमिनेटर में इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई करने के लिए हम आइडेंटिटी को यूज कर रहे हैं। A square minus B square is equal to A plus B into A minus B. इस आइडेंटिटी को हम राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड की डायरेक्शन में यूज कर रहे हैं। देखो जिन्हें हमने मल्टीप्लाई करना है ना, वो इस फॉर्म में दे रखा है A plus B into A minus B. ये देखो एक टर्म में ए प्लस बी आ रहा है, दूसरे में ए माइनस बी आ रहा है। ये A plus B into A minus B की फॉर्म में दे रखा है और इसको हम लिखेंगे A square minus B square के फॉर्म में।
अब ए की जगह पे अंडर रूट ऑफ नाइन था तो ये बन जाता है अंडर रूट ऑफ नाइन का स्क्वायर, और बी की जगह पे अंडर रूट ऑफ एट है तो बन जाता है minus under root of eight का स्क्वायर। तो इस आइडेंटिटी को हमने यहाँ पे यूज कर लिया। अब न्यूमरेटर में कोई चेंज नहीं है, वो एज it is रहेगा। डिनोमिनेटर में देखो स्क्वायर करना था ना, उसकी वजह से ये स्क्वायर रूट का साइन हट गया तो सिर्फ नाइन रह जाता है, माइनस का माइनस एज इट इज, और यहाँ पर भी स्क्वायर करने की वजह से ये स्क्वायर रूट का साइन हट जाता है तो सिर्फ एट रह जाता है। अब nine minus eight is equal to one, और ये जो नाइन है ना, नाइन को इसके प्राइम फैक्टर्स के फॉर्म में लिख लिया। नाइन को आप लिख सकते हो थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री, और एट, एट की भी प्राइम फैक्टराइजेशन कर दी, एट को हम लिख सकते हैं two multiply by two multiply by two. अब देखो थ्री का पेयर बन गया तो यहां से एक थ्री बाहर आ जाएगा, और ये सेकंड वाले स्क्वायर रूट के अंदर यहाँ पे तीन टूज हैं, तो ये वाले जो पहले वाले दो टूज हैं ना, इनका पेयर बन गया ना, इन दोनों में से एक टू बाहर आ जाएगा। ये जो तीसरा वाला टू है इसका पेयर नहीं बन पाया तो ये स्क्वायर रूट के साइन के अंदर ही रहेगा। जब डिनोमिनेटर में वन होता है तो उसे लिखो या ना लिखो एक ही बात है। तो दिस इज द आंसर। और ऑप्शन डी के अंदर भी यही दे रखा था three plus two root two, इसका मतलब option D is correct. Next question पे आते हैं। After rationalising the denominator of seven upon three under root three minus two root two we get the denominator as. तो इस क्वेश्चन का मतलब ये है, पहले तो हमें क्वेश्चन के अंदर एक एक्सप्रेशन दे रखा है और इस एक्सप्रेशन में आप ऑब्जर्व करो कि डिनोमिनेटर में स्क्वायर रूट आ रहा है। अब बोला जा रहा है कि डिनोमिनेटर में से स्क्वायर रूट रिमूव करने के बाद, मतलब रैशनलाइज करने के बाद डिनोमिनेटर में क्या बचता है वो हमने बताना है। हमें फोर ऑप्शंस दे रखे हैं, हमने बताना है कि जब हम इस एक्सप्रेशन को रैशनलाइज कर देंगे ना, तो रैशनलाइज करने के बाद डिनोमिनेटर के अंदर इन चारों में से कौन सा नंबर आएगा। तो चलो सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। पहले तो जो एक्सप्रेशन हमें क्वेश्चन में दे रखा था हमने उस एक्सप्रेशन को एज इट इज लिखा। अब देखो यहाँ पे डिनोमिनेटर में ना दो टर्म्स हैं, तो रैशनलाइज करने के लिए हमें यही करना होता है कि जो बीच में साइन होता है ना, इस साइन को चेंज कर देते हैं। जैसे यहाँ पे माइनस का साइन था ना, तो माइनस की बजाय हम इन दोनों के बीच में प्लस का साइन लगाएंगे और इस टर्म से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में मल्टीप्लाई कर देंगे। तभी हमने लिखा है multiplying numerator and denominator by three under root three plus two under root two.
तो ये एक्सप्रेशन हमें क्वेश्चन में दे रखा था। पहले तो हमने इस एक्सप्रेशन को एज it is लिखा। अब देखो न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी three under root three plus two under root two से हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं। न्यूमरेटर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई होगा और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई होगा। तो सेवन से इस टर्म को मल्टीप्लाई करना है ना, तभी हमने सेवन के साथ आगे ब्रैकेट डाल के ये वाली सारे के सारे टर्म लिख दिया है। मतलब सेवन से हमने इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई करना है। अब डिनोमिनेटर में देखते हैं। डिनोमिनेटर में इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई करने के लिए हम ये वाली आइडेंटिटी यूज कर रहे हैं। A square minus b square is equal to a plus b into a minus b. और इस आइडेंटिटी को हम राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड की डायरेक्शन में यूज कर रहे हैं। मतलब ये जो दो टर्म्स है ना, ये इस फॉर्म में दे रखी हैं, a plus b multiply by a minus b. ये देखो, ये ए हो गया, ये बी हो गया, a plus b multiply by a minus b. और इनको हम इस फॉर्म में लिखेंगे a square minus b square, इस फॉर्म में लिखने वाले हैं। तो ए की जगह पे ये है थ्री अंडर रूट थ्री, तो बन जाता है थ्री अंडर रूट थ्री का स्क्वायर माइनस ये बी की जगह पे ये है टू अंडर रूट टू, तो बन जाता है टू अंडर रूट टू का स्क्वायर। अगले स्टेप पे आते हैं। न्यूमरेटर को कोई चेंज नहीं करना, न्यूमरेटर को एज it is रखना है। डिनोमिनेटर में देखो, यहाँ पे स्क्वायर है ना, तो थ्री का भी स्क्वायर होगा और ये अंडर रूट थ्री इसका भी स्क्वायर होगा। थ्री का स्क्वायर करके नाइन बन गया और ये अंडर रूट थ्री का जब स्क्वायर करेंगे ना, तो ये स्क्वायर रूट का साइन हट जाएगा, सिर्फ ये वाला थ्री रह जाता है। माइनस था तो हमने भी माइनस डाला। अब यहाँ पर भी इन दोनों का स्क्वायर होना है। टू का स्क्वायर फोर हो गया और ये अंडर रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो उसकी वजह से ये स्क्वायर रूट का साइन हट जाएगा, तब यहाँ पर सिर्फ टू रह जाता है। अब अगले स्टेप में इन दोनों टर्म्स को और इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई करना है। देखो न्यूमरेटर को हमने एज it is रखा, nine multiply by three is equal to twenty seven, minus है तो माइनस का साइन लगाना है, और four multiply by two is equal to eight. अगले स्टेप में भी न्यूमरेटर को एज it is रखा, ट्वेंटी सेवन में से अगर हम एट सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वो बचता है नाइनटीन। तो अब देखो डिनोमिनेटर में से ना स्क्वायर रूट का साइन हट चुका है। न्यूमरेटर में स्क्वायर रूट का साइन हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अलाउड है। डिनोमिनेटर में स्क्वायर रूट का साइन नहीं होना चाहिए। और क्वेश्चन में हमसे ये बोला गया था कि रैशनलाइज की प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद डिनोमिनेटर में कौन सा नंबर बचता है वो बताओ। तो डिनोमिनेटर में 19 आ रहा है। तो हमने जब इसको रैशनलाइज किया ना, रैशनलाइज करने के बाद डिनोमिनेटर में 19 आ रहा है और यहाँ पर ऑप्शन बी के अंदर भी 19 लिखा हुआ है। इसका मतलब option number B is correct. ये हमने जब कंप्लीटली रैशनलाइज कर दिया तो अब डिनोमिनेटर में 19 आ रहा है और ऑप्शन नंबर बी के अंदर भी 19 था, तो इसका मतलब option number B is correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 16 पे, the value of under root of 32 plus under root of 48 और डिनोमिनेटर में है under root of 8 plus under root of 12 is equal to, फिर आगे हमें चार ऑप्शंस दे रखे हैं। देखो हमें क्वेश्चन के अंदर ना एक एक्सप्रेशन दे रखा है और हमने पता ये लगाना है कि इस एक्सप्रेशन को जब हम सिंप्लीफाई करके लोएस्ट फॉर्म में ले आते हैं तो फिर इन चारों में से वो किसकी वैल्यू के इक्वल है। मतलब जब हम इस एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करके लोएस्ट फॉर्म में ले आएंगे तो इन चार ऑप्शंस में से वो कौन सी वैल्यू के इक्वल होगा। चलो सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो जो एक्सप्रेशन हमें क्वेश्चन में दे रखा था, पहले तो हमने उस एक्सप्रेशन को एज it is अपने आंसर में लिखा। अब देखो यहाँ पे न्यूमरेटर के अंदर भी स्क्वायर रूट्स हैं और डिनोमिनेटर में भी स्क्वायर रूट्स हैं, तो इनको सिंप्लीफाई करने के लिए ना हम जितना ज़्यादा हो सकता है उतने ज़्यादा नंबर्स को स्क्वायर रूट से बाहर लाने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर न्यूमरेटर में 32 और 48 ये दो नंबर्स है ना, तो हमने 32 और 48 इन दोनों की प्राइम फैक्टराइजेशन कर दी। और डिनोमिनेटर में 8 और 12 है, तो इन दोनों नंबर्स की भी, 8 की भी और साथ में 12 की भी, इन दोनों नंबर्स की भी प्राइम फैक्टराइजेशन कर दी। I hope आप प्राइम फैक्टराइजेशन कर लोगे आराम से। अगले स्टेप पे आते हैं। हमें ये एक्सप्रेशन दे रखा था क्वेश्चन के अंदर और इसके अंदर ये जितने नंबर्स थे हमने इन चारों नंबर्स की प्राइम फैक्टराइजेशन कर दी है। सबसे पहले है अंडर रूट ऑफ 32। देखो 32 के प्राइम फैक्टर्स में 1 2 3 4 5, 5 टाइम्स 2 आ रहा है, तो 32 को लिख सकते हैं 2 मल्टीप्लाई बाय 2 मल्टीप्लाई बाय 2 ऐसे 5 टाइम्स। उसके बाद है 48, 48 की प्राइम फैक्टराइजेशन के अंदर एक बार 3 आ रहा है और 1 2 3 4, 4 टाइम्स 2 आ रहा है, तो 48 को 4 टाइम्स 2 मल्टीप्लाई बाय 3। उसके बाद डिनोमिनेटर में 8 है, 8 के प्राइम फैक्टराइजेशन में 3 टाइम्स 2 आ रहा है, तो 8 को आप लिखोगे 2 इंटू 2 इंटू 2, और वैसे ही 12, 12 को लिखना है 2 इंटू 2 इंटू 3, 12 को भी उसके प्राइम फैक्टर्स की फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। तो यहाँ तक हम पहुंच गए थे। अब इसको आगे सिंप्लीफाई करना स्टार्ट करते हैं। देखो ये वाले जो दो टूज हैं इनका पेयर बन गया ना, तो इन दोनों में से एक टू बाहर आ जाएगा, और यहाँ पर अगले दो टूज का भी पेयर बन गया, तो इन दोनों में से भी एक टू स्क्वायर रूट के साइन के बाहर आ जाएगा। ये जो लास्ट वाला टू है इसका पेयर नहीं बन पाया, तो ये स्क्वायर रूट के साइन के अंदर ही रहेगा। सेम रीजन से यहाँ पर देखो एक टू इस पेयर में से बाहर आएगा, एक टू इस पेयर में से बाहर आएगा, तो दो टूज बाहर आ गए, और ये वाला जो 3 है इसका पेयर नहीं बन पाया, तो ये वाला 3 स्क्वायर रूट के साइन के अंदर ही रहेगा। अब डिनोमिनेटर पे आते हैं, ये इन दोनों टूज का पेयर बन गया तो एक टू बाहर आ जाएगा। ये जो लास्ट वाला 2 है क्योंकि इसका पेयर नहीं बन पाया तो ये 2 स्क्वायर रूट के साइन के अंदर ही रहेगा। सेम रीजन से इन दोनों में से एक टू बाहर आ जाएगा और ये वाला जो थ्री है वो स्क्वायर रूट के साइन के अंदर ही रहेगा। तो यहाँ से सिंप्लीफाई करके हम यहाँ तक पहुँच जाते हैं। अब देखो इनको ना मल्टीप्लाई कर देना है, two multiply by two four, तो ये बन जाता है फोर रूट टू। यहाँ पर भी two multiply by two four, तो ये बन जाता है फोर रूट थ्री। डिनोमिनेटर में कोई चेंज नहीं है, डिनोमिनेटर को हमने एज it is लिखा। अब यहाँ पे आप न्यूमरेटर में जरा ध्यान से ऑब्जर्व करो कि फोर यहाँ पर भी आ रहा है और फोर यहाँ पर भी आ रहा है, दोनों टर्म्स के अंदर फोर है, तो हम फोर यहाँ से कॉमन ले सकते हैं। तो न्यूमरेटर में से हम फोर को कॉमन ले रहे हैं। जब आप यहाँ से फोर कॉमन लोगे तो फोर तो ब्रैकेट के बाहर आएगा, तो यहाँ पे सिर्फ ये वाला स्क्वायर रूट टू बचेगा, तभी ब्रैकेट के अंदर स्क्वायर रूट टू को लिखा है। और इस टर्म में यहाँ पर भी दो चीजें हैं ना, उसमें से फोर तो कॉमन ले लिया, फोर तो बाहर है, तो ब्रैकेट के अंदर सिर्फ आपने इसको लिखना है, अंडर रूट ऑफ थ्री को लिखना है। तो न्यूमरेटर में से जैसे हमने फोर कॉमन लिया ना, वैसे ही डिनोमिनेटर में से हम टू कॉमन ले रहे हैं। देखो टू यहाँ पर भी है, टू यहाँ पर भी है। अगर हम इन टू को कॉमन ले लेंगे तो ये वाला रूट टू और ये वाला रूट थ्री बचेगा ब्रैकेट के अंदर। अब देखो कॉमन लेने के बाद न्यूमरेटर में जो ब्रैकेट में लिखा हुआ है और डिनोमिनेटर में जो ब्रैकेट में लिखा हुआ है वो एग्जैक्टली सेम है। ऊपर भी under root of two plus under root of three है, डिनोमिनेटर में भी under root of two plus under root of three है। तो ये दोनों टर्म्स आपस में एक दूसरे को पूरी तरह से कैंसिल आउट कर लेंगी। तो ये वाला पार्ट हो जाता है पूरी तरह से कैंसिल, सिर्फ ये नंबर्स रह जाएँगे फोर अपॉइंट टू, इनको डिवाइड करके टू आता है। और ऑप्शन बी के अंदर भी टू लिखा हुआ है, तो इसका मतलब ऑप्शन बी इज करेक्ट. ये हमें एक्सप्रेशन दे रखा था ना, पहले हमने इस एक्सप्रेशन के सारे नंबर्स को उनके प्राइम फैक्टर्स की फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, फिर जो जो स्क्वायर रूट के साइन से बाहर आ रहे थे उन सबको स्क्वायर रूट के साइन के बाहर ले आए, थोड़ा सा मल्टीप्लाई करके लिखा। फिर न्यूमरेटर में से फोर कॉमन आ रहा था और डिनोमिनेटर में से टू कॉमन आ रहा था, तो जो कॉमन आ रहा था उसे कॉमन लेके लिखा। फिर हमने ऑब्जर्व किया कि ये दोनों टर्म्स एग्जैक्टली सेम है, तो ये दोनों टर्म्स आपस में कैंसिल आउट हो जाती हैं, सिर्फ फोर अपॉन टू रह जाता है और इसको डिवाइड करके टू आता है, और ऑप्शन बी के अंदर भी टू है, तो इसका मतलब option B is correct. Next question पे आते हैं। If under root of two is equal to one point four one four two, ये अंडर रूट टू की वैल्यू हमें क्वेश्चन में गिवन है। अंडर रूट टू की जगह पर जब भी हमने वैल्यू प्लग करनी होगी, पुट करनी होगी, तो हम ये वाली वैल्यू को पुट करेंगे। देन अंडर रूट ऑफ उसके अंदर न्यूमरेटर में फिर से square root of two minus one और डिनोमिनेटर में square root of two plus one, ये हमें एक एक्सप्रेशन दे रखा है और हमने पता लगाना है कि इस एक्सप्रेशन की वैल्यू इन चारों में से कौन सी वैल्यू के इक्वल है।
देखो ये जो हमें बड़ा सा एक्सप्रेशन दे रखा है, इस एक्सप्रेशन के अंदर स्क्वायर रूट ऑफ टू आ रहा है और हमें स्क्वायर रूट ऑफ टू की वैल्यू दे रखी है। अब आपने डायरेक्टली यहाँ पर वैल्यू नहीं पुट कर देनी है, पहले आपको इस एक्सप्रेशन को रैशनलाइज करना है। ये जो बड़े वाला स्क्वायर रूट है ना, बड़े वाले स्क्वायर रूट के अंदर ही आपने ये जो टर्म हमें दे रखी है, इस टर्म को आपने पहले रैशनलाइज करना है, क्योंकि हम नहीं चाहते कि डिनोमिनेटर में स्क्वायर रूट ऑफ टू हो, क्योंकि डिनोमिनेटर के अंदर ये ऐसी ऐसी डेसिमल पॉइंट वाली वैल्यू को हम पुट नहीं करना चाहते, वरना उससे डिवाइड करना और भी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो पहले हम इस टर्म को रैशनलाइज करेंगे, रैशनलाइज करके हम इस एक्सप्रेशन को सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर दे, कर देंगे। रैशनलाइज करने के बाद जब ये एक्सप्रेशन सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, उसके बाद आपने अंडर रूट ऑफ टू की वैल्यू पुट करनी है। ध्यान रखना, इस तरह के जितने भी क्वेश्चंस होते हैं उनके अंदर पहले ही आपने अंडर रूट ऑफ टू की वैल्यू नहीं पुट कर देनी, अदरवाइज वो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा और उससे आगे सॉल्व करना मुश्किल होगा। पहले हम इसे रैशनलाइज करेंगे, सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट होने के बाद फिर अंडर रूट ऑफ टू की वैल्यू पुट करेंगे। क्लियर? चलो सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो ये जो एक्सप्रेशन हमें क्वेश्चन में दे रखा है, पहले तो हमने उस एक्सप्रेशन को एज इट इज लिखा। ये एक्सप्रेशन हमें क्वेश्चन में दे रखा था, तो पहले तो हमने इस एक्सप्रेशन को एज इट इज लिखा। अब ये जो ऊपर स्क्वायर रूट का साइन है ना, ये बड़े वाले स्क्वायर रूट के साइन को हमने लगा के ही रखा हुआ है। इसके अंदर जो टर्म्स हैं हम अंदर ही रैशनलाइज कर रहे हैं। और देखो रैशनलाइज करने के लिए जब डिनोमिनेटर में दो टर्म्स होती है ना, तो उनके बीच में जो साइन होता है उस साइन को चेंज कर देते हैं। जैसे यहाँ पर डिनोमिनेटर में प्लस का साइन है ना, तो आप प्लस के साइन के बजाय माइनस का साइन डाल दोगे तो under root of two minus one बनेगा। उससे न्यूमरेटर में भी मल्टीप्लाई करना है और डिनोमिनेटर में भी मल्टीप्लाई करना है। हम ये जो बड़े वाला स्क्वायर रूट है उसके अंदर ही रैशनलाइज कर रहे हैं, तो ये बड़े वाले स्क्वायर रूट के साइन को आपने लगा के रखना है। और यहाँ पर ये जो डिनोमिनेटर है ना, उसका साइन चेंज करके रैशनलाइजेशन की प्रोसेस यही होती है कि आपने साइन चेंज करके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों से मल्टीप्लाई करना है। तो ये स्टेप क्लियर हुआ। अब अगले स्टेप पे आते हैं। देखो न्यूमरेटर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई होता है और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई होता है। अब जरा न्यूमरेटर में पहले ध्यान देना, ये फर्स्ट टर्म के अंदर भी under root of two minus one है और यहाँ पर सेकंड टर्म भी एग्जैक्टली सेम है, under root of two minus one. तो क्योंकि ये दोनों टर्म्स एग्जैक्टली सेम है, तभी हमने यहाँ पे under root of two minus one का स्क्वायर लिख दिया है। देखो फाइव मल्टीप्लाई बाय फाइव क्या होता है, फाइव का स्क्वायर, सेवन मल्टीप्लाई बाय सेवन उसे सेवन का स्क्वायर लिख सकते हैं। वैसे under root of two minus one multiply by under root of two minus one, ये दोनों टर्म्स एग्जैक्टली सेम है, तभी हमने अगले स्टेप में under root of two minus one का होल स्क्वायर लिख दिया है।
अब डिनोमिनेटर पे आते हैं। डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करने के लिए हम इस आइडेंटिटी को यूज करेंगे। A square minus b square is equal to a plus b into a minus b. हम राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड की तरफ जाएंगे, क्योंकि ये देखो जिसे हमने मल्टीप्लाई करना है ना वो a plus b multiply by a minus b इस फॉर्म के अंदर है। Under root of two plus one, under root of two minus one, तो इस फॉर्म के अंदर है। हम ये a square minus b square की फॉर्म में लिखने वाले हैं। ए की जगह पे अंडर रूट टू है तो बन जाता है अंडर रूट ऑफ टू का स्क्वायर, ये माइनस फॉर्मूले का माइनस एज इट इज रहेगा। बी की जगह पे वन है तो बन जाता है वन का स्क्वायर। यहां तक क्लियर हुआ। न्यूमरेटर में क्योंकि दोनों टर्म्स एग्जैक्टली सेम थी तभी स्क्वायर हो गया, और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करने के लिए हमने इस आइडेंटिटी को यूज किया है, तो यहां तक पहुंच गए हैं। अगले स्टेप पे आते हैं। न्यूमरेटर में कोई चेंज नहीं है, उसे एज इट इज लिखा, डिनोमिनेटर में सिंप्लीफाई कर रहे हैं। अंडर रूट टू का स्क्वायर करना है ना, स्क्वायर करने की वजह से ये जो रूट का साइन है वो हट जाएगा, तो सिर्फ टू बचेगा, माइनस का माइनस एज इट इज, और वन का स्क्वायर तो वन ही होता है। तो यहां तक पहुंच गए। अब अगले स्टेप पे आते हैं। देखो डिनोमिनेटर में टू माइनस वन है, टू में से वन को माइनस करेंगे तो सिर्फ वन ही बचेगा, और जब डिनोमिनेटर में वन होता है ना तो उसे लिखो या ना लिखो एक ही बात है, क्योंकि जिसके डिनोमिनेटर में कोई नहीं होता उसके डिनोमिनेटर में वन ही होता है। यहाँ पे डिनोमिनेटर में वन बच रहा था ना, इसलिए अगले स्टेप में उसे लिखा नहीं, न्यूमरेटर को एज इट इज लिखा। अब देखो रूट टू माइनस वन का स्क्वायर है, तो स्क्वायर होने की वजह से ये अंडर रूट के साइन से ये वाली टर्म बाहर आ जाएगी, क्योंकि स्क्वायर और स्क्वायर रूट दोनों आपस में एक दूसरे को कैंसिल आउट कर लेते हैं। ये वाला जो स्क्वायर था ना उसी की वजह से ये वाला स्क्वायर रूट वाली टर्म कैंसिल हो गई, सिर्फ ये अंदर वाला under root two minus one बचा। अब देखो हमें ये, ये वाला एक्सप्रेशन दे रखा था, हमने स्क्वायर रूट के अंदर ही रैशनलाइज करके थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके अब उसे लोएस्ट फॉर्म में ले आए हैं। अब हम अंडर रूट टू की वैल्यू पुट करेंगे, तभी हमने लिखा है putting the value of under root two. तो अंडर रूट टू की वैल्यू है one point four one four two, ये वाली वैल्यू हमें क्वेश्चन में ही दे रखी थी। तो अंडर रूट टू की ये जो वैल्यू है ये हमने यहाँ पे अंडर रूट टू की जगह पे पुट करी और माइनस वन का माइनस वन एज इट इज लिखा। अब आप इन दोनों नंबर्स को सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये वाले वन से ये वाला वन कैंसिल आउट हो जाएगा, तो डेसिमल पॉइंट के बाद वाले डिजिट से बचने वाले हैं, तो zero point four one four two रह जाता है। ऑप्शन नंबर सी के अंदर भी यही लिखा हुआ था zero point four one four two, तो इसका मतलब option number C is the correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर 18 के अंदर ये हमें एक बड़ा सा एक्सप्रेशन दे रखा है और हमने पता ये लगाना है कि इस एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करके जब हम लोएस्ट फॉर्म में ले आएंगे ना, तो जो वैल्यू आएगी वो ये जो चार ऑप्शंस दे रखे हैं उन चारों ऑप्शंस में से कौन सी वैल्यू के इक्वल है। तो ये हमें एक्सप्रेशन दे रखा है, हम इस एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करना स्टार्ट करते हैं। सिंप्लीफाई करके पहले इसको लोएस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, उसके बाद देखते हैं कि हमारा आंसर क्या आ रहा है और कौन से ऑप्शंस के साथ फिर वो मैच करता है। तो जो एक्सप्रेशन हमें क्वेश्चन में दे रखा था उस एक्सप्रेशन को हमने एज it is पहले तो अपने आंसर में लिख लिया। अब देखो ये सबसे अंदर लिखा हुआ है ना टू रेस टू पावर टू, मतलब टू का स्क्वायर। हम यहां से शुरू करेंगे और ऐसे बाहर की तरफ मूव करेंगे। तो ये जो लिखा हुआ था टू का स्क्वायर, सबसे पहले तो हमने इसको लिख लिया टू का स्क्वायर। अब देखो ये लिखा हुआ है क्यूब रूट ऑफ अंदर टू का स्क्वायर, ये जो रूट का साइन बना हुआ है और यहाँ पे थ्री लिखा हुआ है ना, इसका मतलब ये क्यूब रूट है। अगर आप इसको हटाओगे तो आपको raise to power one upon three लिखना पड़ेगा। Something raise to power one upon three का मतलब यही होता है क्यूब रूट। तो ये जो रूट का साइन था और यहाँ पे थ्री लिखा हुआ था, जब आप इसको हटाओगे तो यहाँ पे आपको raise to power one upon three लिखना है। अब इसके बाद एक और रूट का साइन था और यहाँ पे फोर लिखा हुआ है, मतलब फोर्थ रूट लेना है। तो जब आप इस वाले रूट के साइन को हटाओगे तो फिर से आपको एक बार ब्रैकेट्स लगा के raise to power one by four लिखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे फोर्थ रूट है। अगर यहाँ पे सिक्स लिखा होता फोर की जगह पे तो हम भी यहाँ पे वन अपॉन सिक्स लिखते। अगर यहाँ पे सेवन लिखा होता, सेवन्थ रूट होता, तो इसको हटा के हम भी यहाँ पे वन अपॉन सेवन लिखते। अगर यहाँ पे नाइन लिखा होता तो हम भी यहाँ पे वन अपॉन नाइन लिखते। क्लियर हुआ आपको? जैसे जैसे आप एक एक रूट के साइन को हटाते जाओगे वैसे वैसे आपको यहाँ पे रेसिप्रोकल में पार्ट्स लिखनी पड़ेंगे। यहाँ पे दो बार रूट का साइन था ना, तभी उनकी वजह से ये वाला वन अपॉन थ्री और ये वाला वन अपॉन फोर आ रहा है। देखो अंदर लिखा हुआ था टू का स्क्वायर, तो जो नंबर स्क्वायर रूट के अंदर लिखा हुआ था पहले तो हमने उसी नंबर को लिखा टू का स्क्वायर। फिर ये वाला जो रूट है ना, जब आप इसको हटाओगे तो आपको यहाँ पे रेस के ऊपर वन अपॉन थ्री लिखना पड़ेगा, क्योंकि ये क्यूब रूट है। और उसके बाद एक और था, जब आप इसको भी हटाओगे तो आपको फिर से ब्रैकेट लगा के होल रेस के ऊपर वन अपॉन फोर लिखना पड़ेगा। यहां से यहां तक कैसे पहुंचे, ये वाला पार्ट आपको क्लियर हुआ? क्योंकि अगर आप यहां से यहां तक पहुंच गए तो आगे तो ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएगा। यहां से इस एक्सप्रेशन को इस फॉर्म के अंदर कन्वर्ट करना, यही मेन स्टेप है। क्लियर हो गया? चलो अब आगे चलते हैं। अब देखो यहाँ पे बेस टू है और ये बाकी तीनों नंबर्स ये एक्सपोनेंट्स हैं, मतलब ये तीनों पावर्स हैं।
तो जितने भी एक्सपोनेंट्स होते हैं ना, वो सारे आपस में मल्टीप्लाई हो जाते हैं। तो इन तीनों को मल्टीप्लाई कर देना है। ये जो बेस है टू, उस बेस को हमने ऐसे ही रखा। ये two raise to power two whole raise to power one upon three whole raise to power one upon four, ये जो तीनों एक्सपोनेंट्स थे, इन तीनों एक्सपोनेंट्स को हमने मल्टीप्लाई कर देना है। तो देखो अगले स्टेप में ना इन तीनों एक्सपोनेंट्स को मल्टीप्लाई कर दिया। अब देखो ये वाला टू न्यूमरेटर में है और ये वाला फोर डिनोमिनेटर में है, तो ये टू और ये फोर, इन दोनों नंबर्स की आपस में कटिंग हो सकती है, इन दोनों नंबर्स को कैंसिल आउट कर सकते हैं। तो यहाँ से आप टू से इस वाले फोर को कैंसिल आउट करोगे, वन अपॉन थ्री का वन अपॉन थ्री अगले स्टेप में एज it is रहेगा, और ये फोर था ना, ये टू से डिवाइड हो गया, तभी यहाँ पे फोर की बजाय अब टू रह गया, वन अपॉन टू रह गया। यहाँ से यहाँ तक कैसे पहुँचे, क्लियर हुआ? ये सारे नंबर्स को हमने सिंप्लीफाई करना था, तो टू और फोर इन दोनों को आपस में ना डिवाइड कर दिया। अब इसको आगे सिंप्लीफाई करते हैं। न्यूमरेटर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई होता है और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई होता है। तो वन इंटू वन वो तो वन ही होता है, और three multiply by two is equal to six बन जाता है। तो सिंप्लीफाई करके ये बन रहा है two raise to power one upon six. अब देखो ऑप्शन नंबर सी के अंदर भी यही है, two raise to power one upon six, तो इसका मतलब option number C is correct. इस क्वेश्चन में ना ये जो फर्स्ट स्टेप था यही मेन स्टेप था। एक बार दोबारा से देखो, स्क्वायर रूट के अंदर लिखा हुआ था टू का स्क्वायर, तो यहाँ पे तो आपने टू के स्क्वायर को लिखना है। फिर जो बाकी के दो रूट के साइन है ना, इनको हटाना है। जब आप इस वाले रूट के साइन को हटाओगे तो आपको whole raise to power one upon three लिखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे क्यूब रूट है। और ये जो सबसे बाहर वाले रूट के साइन को जब आप हटाओगे तो आपको फिर से ब्रैकेट्स लगा के whole raise to power one upon four लिखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे फोर्थ रूट है। क्लियर हुआ? जैसे ही आप इसको ये सेकंड स्टेप पे आ जाते हो, इस फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हो, फिर तो आगे आसान काम है। हमने सिंपल एक्सपोनेंट के लॉस को यूज करना है। ये टू बेस है और ये तीनों इसके एक्सपोनेंट्स हैं, ये तीनों इसके पावर्स हैं, तो टू को एज it is रखना है। ये जितने एक्सपोनेंट्स होते हैं ना, सारे आपस में मल्टीप्लाई हो जाते हैं, तो इन तीनों को हमने मल्टीप्लाई कर दिया। टू और फोर की कटिंग करी, फिर से मल्टीप्लाई किया तो two raise to power one upon six आ गया। ऑप्शन सी के अंदर भी two raise to power one upon six था, तो इसका मतलब option number C is correct. ये हमारा आंसर है। शेर की तरह पूरी ताकत से तैयारी करनी है एग्जाम की।
See you in the next video. All the best.